सलमान खान से पंगा लेने के बाद आखिरकार नवजोत सिंह सिद्धू को एक साल के लिए जेल जाना पड़ गया है। बॉलीवुड में एक कहावत है कि जिसने भी सलमान खान से पंगा लिया उसने जिंदगी में बर्बादी के सिवाय कुछ नहीं देखा। ऐसे बहुत सारे एक्टर्स, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, सिंगर हैं जो सलमान खान से भिड़े और उसके बाद जो उनका हश्र हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा। इनके साथ खुद ब खुद ऐसे हालात बन गए कि इन्हें बर्बादी के दरिया में जाने से कोई नहीं रोक पाया। अब इन बर्बाद होने वालों की लिस्ट में नवजोत सिंह सिद्धू का भी नाम शामिल हो गया है। चौंतीस साल पुराने रोड रेज मामले में सिद्धू को एक साल की सजा सुनाई गई है, लेकिन सिद्धू का बुरा वक्त तो उसी दिन शुरू हो गया था जब सलमान ने उन्हें अपने शो से बाहर निकाल फेंका था। साल 2019 तक सिद्धू कपिल शर्मा शो में जज थे। आपको याद होगा कि जब साल 2019 में पुलवामा अटैक हुआ तो उसमें 40 भारतीय जवान शहीद हो गए थे। उस वक्त सिद्धू ने पाकिस्तान की तरफदारी करते हुए कहा था कि कुछ आतंकियों की वजह से पूरे देश को जिम्मेदार नहीं ठहरा जा सकता। इस बयान पर बहुत बवाल मचा था। सलमान भी इस बयान पर काफी नाराज हुए थे और उन्होंने तुरंत कपिल शर्मा शो से सिद्धू को बाहर करवा दिया था। इसके बाद कई बार ऐसी खबरें आई कि सिद्धू शो में वापस आएंगे, लेकिन सलमान ने कपिल शर्मा शो की दहलीज पर सिद्धू को कदम भी नहीं रखने दिया। इसके बाद सिद्धू का ऐसा वक्त खराब हुआ कि वो कभी इस राजनीतिक पार्टी तो कभी उस राजनीतिक पार्टी के चक्कर काटते रहे और पिछले दिनों पंजाब विधानसभा चुनाव में भी सिद्धू की हार हुई और आज नौबत यह आ गई कि सिद्धू को कोर्ट ने भी सजा सुना दी। काश सिद्धू पुलवामा पर वो बयान न देते तो आज वो कपिल शर्मा शो में जज होते और उनका करियर अच्छा चल रहा होता। जब तक सिद्धू कपिल शर्मा शो में थे लोग उन्हें पसंद करते थे, लेकिन इस शो के छोड़ते ही लोग उन्हें भूल गए। आज सिद्धू के हक में बोलने वाला एक इंसान भी नजर नहीं आ रहा। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।